हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए हम आपको अपनी किचन की तरफ़ लेके चलते हैं। आज हम नाश्ते में आलू के पराठे बनाने जा रहे हैं और आलू के पराठे और चटनी नाश्ते में बनाएँगे। उसके फिर बाद में हम खाने की तैयारी भी करेंगे। आलू हमने छील ली, बॉईल कर लिए और छील लिए और हमने इनको घिया कस भी कर लिया है। अब हम इसमें नमक और मिर्ची ऐड कर दिए और इसमें हरा धनिया और मिर्ची भी और अदरक थोड़ा कस के हम ऐड कर देंगे, क्योंकि आज हम नाश्ते में आलू के पराठे बनाने जा रहे हैं। हम नहा कर आ गए थे तो हम नाश्ते की तैयारी में लगे हैं और दही भी हो जाएगा और आलू के पराठे और चटनी, तो इसीलिए हमने ना ये सब तैयार कर लिया है। हम ये इसको भरता भी बोलते हैं, फिर मसाला भी बोलते हैं इसको आलू के पराठे का। अब देखिए हम इसमें थोड़ा अदरक भी किस देंगे, क्योंकि अदरक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है आलू के पराठे में। अब हम इसकी पिट्ठी बना देंगे, अच्छी तरह हाथ से मिक्स कर लेंगे और इस इसी की भी कचौड़ियाँ भी बहुत अच्छी बन जाती हैं, समोसे भी बन जाते हैं। तो आज ना आलू के पराठे का काफ़ी ठंडी हो रही थी तो हमने सोचा आज नाश्ते में आलू के पराठे बना लेते हैं और दही और चटनी दोनों हो जाएँगे तो बड़ा मज़ा आता है इसमें आलू के पराठे गरम गरम खाने में। और दही और चटनी मिल जाए तो क्या बात है, बस दावत बन जाती है पूरी अच्छी तरह। ये देखो हमने मिक्सअप भी कर लिया है इसको अच्छी तरह से, क्योंकि ये बस गरम गरम थोड़े छीले थे ना तो इसलिए ठंडा करने को रखना पड़ा था। तो अब इनमें घिया कस कर लिया अच्छी तरह। अब इसको पूरा मिक्स करके बाउल में भर के रख देंगे और जब भी जब जिस खाना होगा तो हम तुरंत फटाफट बना देंगे आलू के पराठे। सर्दियों में आलू के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, बहुत ज़्यादा, क्योंकि गर्मियों के आलू में थोड़ा टेस्ट कम हो जाता है ना, इसीलिए ना ठंडियों में आलू के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। चाय के साथ भी खा लो, अपने चटनी के साथ, कैसे भी खा सकते हैं हम इसको। और लेकिन हमें तो दही के साथ बहुत अच्छे लगते हैं तो हम दही से खाएंगे और चटनी भी बनाई है हमने साथ में। अब ये इसको हम बाउल में भर के रख देंगे, क्योंकि ये परात में इकट्ठा रखा रहेगा तो खुला, इसमें बाउल में भर के रख देंगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा फिर बनाने के लिए। फिर तब तक हम इसमें आटा भी मिक्स, आटा भी लगा लेंगे दोपहर के खाने का। हम साथ साथ तैयारी करते जाते हैं, क्योंकि सर्दियों में छोटा दिन होता है ना तो पता भी नहीं चलता, तो इसीलिए हम साथ साथ में बीच बीच में तैयारी सारी करके चलते हैं, नाश्ते की भी और खाने की भी, क्योंकि फिर ना टाइम उतना ही होता है। सुबह नहा के आके हम किचन में लग जाते हैं अपना, तो हम अपना सारी तैयारी करके निकलते हैं। अब ये हमारा हो गया। अब इसके बीच में हम ना थोड़ी सी दाल भी धो लेंगे। दाल भिगो के रखी हुई थी हमने दोपहर के खाने के लिए, दाल चावल और रोटियां बनाएंगे। तो देखिए हमने अरहर की दाल धो भिगो के रख दी थी, तो अब हम इसको अच्छी तरह धो लेंगे, क्योंकि इसका पानी निकलता है ना, तो हम इसको पानी को भी स्टोर कर लेते हैं, क्योंकि हम पेड़ पौधों में डाल देते हैं, क्योंकि पेड़ पौधों में अच्छा हो जाता है, इससे पेड़ पौधे अच्छे सूखते भी नहीं हैं और ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है। दाल चावल का जिसका भी पानी निकलता है ना, तो हम सब इकट्ठा करके पेड़ों में डाल देते हैं। अब इसमें हम चावल भी धो के भिगो के रख देंगे कि दोपहर के खाने की तैयारी भी साथ में करते जाते हैं। तो ये हमारे जब तक तैयार होंगे, फिर इसी बीच में हम नाश्ता भी बना लेंगे। और ये इसको अच्छी तरह काफ़ी पानी निकलता है ना इसका गंदा तो इसमें ना पेड़ पौधों में हम डाल देते हैं। पेड़ पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाती है इस पानियों से, क्योंकि फर्टिलाइज़र का काम करता है। इसी बीच हमने धनिया काट के, हरी मिर्ची काट के रख लिया है, अब इसको हम चटनी भी पीस लेंगे। क्योंकि एक बार किचन में घुस जाओ तो सारा काम फटाफट फटाफट होता जाता है, फिर पड़ा रह जाए तो फिर पेंडिंग में ही रहता है, क्योंकि इसीलिए फिर बार बार जाना पड़ता है। इसे चटनी ये हम सब साथ में चटनी दाल चावल के साथ भी चलती है, इसीलिए हम इसको कर लेते हैं। अब इसमें हरी मिर्ची भी काट के डाल देते हैं और इसमें थोड़ा काला नमक वगैरह भी डालेंगे और भुना जीरा भी डाल देते हैं और थोड़ी सी हम इसमें नमक भी डाल देंगे, काला भी सफ़ेद भी, और थोड़ा डालेंगे हींग इसमें। हींग से चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब ये इसमें हमने काला नमक भी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा अदरक भी डाल देते हैं इसमें और हींग पाउडर डाल दिया थोड़ा सा। अब इसी बीच में हम थोड़ी सी बूंदी भी डाल देंगे, जिससे बूंदी से टेस्ट भी अच्छा आ जाता है और चटनी का कलर भी अच्छा आ जाता है। और बूंदी हो बूंदी डाल दो, नहीं तो आलू की भुजिया होती है वो भी डाल सकते हैं, बेसन के सेव होते हैं वो भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं इसमें। चटनी का टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, कलर भी बहुत अच्छा हो जाता है इससे। देखिए हमारी अभी चटनी भी तैयार होने जा रही है और फटाफट अब इसमें थोड़ा सा नींबू का, एक नींबू का रस निकाला था वो हमने ऐड कर दिया। और देखिए अभी हमारी चटनी फटाफट तैयार होती है। अब इसको थोड़ा सा अदरक नमक का वो रखा था उसमें पानी डाल के नींबू का, तो उसमें डाल दिया। जो चटनी हमारी तैयार हो गई। अब हम इसको बाउल में निकालेंगे, फिर हम नाश्ता बनाएंगे। देखिए हम इसको भी बाउल में निकाल के रख लेते हैं चटनी को भी। इससे बूंदी से, सेब से चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं थोड़ी सी। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। जब तक के लिए बाय।